हेलो रिवन स्वागत है आपका विन आयस के यूट्यूब चैनल पर मैं भूपेंद्र दुबे कंटिनीव करते हैं हम लोग उसी स्रंखला के अगले प्रशनों को जिन में हम लोग डिसकस कर रहे थे व्यापम के विगत वर्सों में पूछे गए जनरल मैनेजमेंट के क्वेस् परिक्षा के लिए तो जैसा कि मैंने कहा था कि हम लोग इसको क्वेस्चन को डिसकस करेंगे और उसमें जो नहित अवधानाये हैं कंसेप्ट्स हैं उनको भी समझेगे तो कुछ प्रश्ण हम लोग ने डिसकस किये थे और आगे के प्रश्णों को हम लोग आज कंटिनीव क अगले महिने होने वाला है आपकी टीम का एक सदस्य बहुत खराब काम कर रहा है और पूरी टीम जो है उसकी दक्षता को नीचे ला रहा है यह प्रोजेक्ट की डेलेवरी में विलम कर सकता है टीम लीडर यहां डीलर लिखा हुआ है ध्यान रखेंगा लीडर लीडर के कोई व्यक्ति है जो आपके टीम में शामिल है और वो ठीक धंसे काम नहीं कर रहा है तो आप क्या करेंगे यह decision making का प्रस्टन है तो देखते है options को पहले क्या-क्या दिया गया है अपने पास पहला option दिया गया है खराप प्रस्टन कर रहे सदस्य को terminate कर देंगे और टीम के अन्य सदस्यों पर अतरिक्त कारे का बहार डालेंगे देखिए जो भी हमें कारवाही करनी हो उसके हमें परड़ामों को ध्यान में रख लेना चाहिए कभी भी कोई भी decision लेते समय या कोई भ पुरे टीम के लिए, और्गनेजेशन के लिए अगर वो लाफदायक है तब तो निर्णा ठीक है अगर उसका परड़ाम ठीक नहीं है तो निर्णा अच्छा नहीं कर आजा सकता अगर इस विकल्प को हम लोग देखें कि उसको हम terminate कर देंगर आप तो इसका workload आने सरस्यों पर आजाएगा और terminate करने से आपकी समस्या solve नहीं होगी क्योंकि काम बढ़ जाएगा दूसरे लोग भी अपना काम ठीक धंग से नहीं कर पाएंगे तो यह सहीं विकल्प हमारा नहीं हो सकता है दूसरा दिया गया आपके लिए option अपने project को समय पर पूरा करने के लिए किस अन्य टीम से मदद मांगेंगे देखिए जब आप अन्य टीम से मदद मांगेंगे तो उसी costing भी आपको पे करने पड़ेगी उसकी लागत आपको extra लगेगी और यहाँ विसेस बात होती है कि कभी भी कोई भी organization यह नहीं चाहता कि उसके किसी भी project की लागत बढ़े तो यह ठीक नहीं है फिर अगला विकल्प दिया गया है खरा प्रदर्शन कर रहे सदस्य से बात करेंगे और समझने की कोशिस करेंगे कि उसका प्रदर्शन कम क्यों हो रहा है और तदानुसार युक्ति अपनाएंगे जिससे उसकी कुसलता में सुधार हो और project की अंतिम तिथी प समझना उनको motivate करना तो सबसे पहले तो ये कारण जानने का प्रयास करें कि वो ऐसा क्यों कर रहा है वो ठीक धंग से काम क्यों नहीं कर पा रहा है हो सकता है कि उसके पीछे कोई genuine या वास्तवी कारण और अगर उसको समझ लिया जाए तो उसको दूर करने का प्रयास करें औ और जिस्टे के उसी कुसलता में ब्रद्री हो जाएगे और आपकी leadership को भी वो accept और ज्यादा करने लग जाएगा कि यस हमारे boss ने हमारे leader ने हमारी problem को समझा तो यह बिल्कुल सही answer है चौथा भी हम लोग देख सकते है fourth option खराप प्रदरसन कर रहे हैं सदस्य को अंदेखा क करेंगे और उसका कार किसी अन्य टीम सदस्य को swapping है बिल्कुल नहीं क्योंकि अगर उसको अंदेखा करेंगे तो इस तरह से आप अन्य लोगों को भी motivate करेंगे प्रोसाहित करेंगे कि वह अपना काम न करें जो कि ठीक नहीं है यह गलत example set हो सकता है इसलिए यह उसका काम अ सी हमारा सही आंसर हो जाएगा चलिए next question देखते है पूछा गया है एक firm जो दो या अधिक अलग अलग ब्यावसायों में शामिल होती है देखिए जो ऐसी कंपनियां होती हैं जो एक से अधिक ब्यावसायों को कारिव करती हैं जैसे कि मान लीजे कि एक ही कंपनी है वो साब आज बनाती है वही कंपनी जो है वो मुवी बनाती है अधर खाने के प्रोडक्स बनाती है तो ऐसी कंपनियां जो कई कारियों में संगलंग न होती है कई तरह के product and services provide करती है इनको कहा जाता है diversified companies या हिंदी में करते हैं विशाखित जैसे बहुत सारे example है आप लेख सकते है टाटा को देखिए टाटा सभी लगबा लगबा सभी फिल्ड में एनरजी प्रोवाइडर भी है टाटा मोटर वीकल में भी है टाटा स्टील में भी है टाटा का नमक भी आता है आप और देखना चाहें तो ITC भी इसी तरह की company है इस तरह की बहुत सारे का रिलाइंस है तो इसका सही अंसर D है अन्य विकल्पों का भी मतलब हम लोग समझ के चलते हैं जैसे पहला option है एक बहुरास्ट्री निगम या multinational corporation तेकि multinational corporation ये company जो है वह company होती है जो दो या दो से अधिक देशों में कारे करती है ऐसी कंपनियां जो एक से अधिक देशों में कारे रहते हैं उनका operations एक से अधिक देशों में हैं उन्हें हम multinational कहते हैं MNCs short में चाहे आप Reliance को ले लिजिए अगर foreign companies को देखेंगे तो IT में जाएंगे तो IBM ले लिजिए Infosys ले लिए या फिर आप Tata को ही ले लिजिए या भी MNC company है इनका जो ब्यावसाय है ये कई देशों में फैला हुआ है तो ऐसी कंपनी जो एक से अधिक देशों में कारे करते हैं उनको हम MNC या multinational companies कहते हैं फिर option दियागे है restructured company ऐसी कंपनी जिसके structure में financial structure हो या operational structure हो या hierarchy हो उसमें जब changes किया जाता है company के बेहतरी के लिए benefit के लिए तो उसे कहा जाता है कि वह restructured company है फिर venture company देखिए इसको समझने के लिए पहले आप यह समझ लीजे कि venture capital क्या होता है यह भी कभी पूछा जा सकता है venture पूजी या उद्यम पूजी देखिए वह पूजी जो नए innovative कारियों के लिए लगाई जाती innovative business के लिए जो बिलकुल early stage में है just कोई business start हुआ है कोई idea है जिस प करते है venture capital तो जिस company में venture capital लगा होगा होके लाएगी ventured company यह early stage होता है company का शुरुवाती दौर तो हमारा जो प्रस्ण था कि अलग अलग ब्यासायों में शामिल हो उसे कहेंगे हम लोग विशाखित या diversified company चलिए next question हम लोग देखते है अगला जो प्रस्ण पूछा गया है रिस्टा में निमलीखित में से कौन सा एक operation कारी नहीं होगा ah कि operation कारी का मतलब है जो काम करते हैं जैसे अगर मान लीजिये कि आप फूटर रिस्टार्ओे में जाते हैं जैसे ममाल जी निदि मैक डी में जाते हैं वो लोग जो कार आपको सर्व करनी के लिए करते हैं यह से आपने order दिया आपके सामने मीनू लेकर के आते हैं आपका बिल देते हैं आपको procent सर्व करते हैं इसससब का सब operation कहला तो उस operation में कौन सा कार include नहीं होगा या शामिल नहीं होगा किसमे food restaurant में तो example हम लोग medica ही ले लेते हैं बहुत इजी है या पिज्जाहाट ले सकते हैं आप domino's ले सकते हैं कि सभी के सभी क्या है food restaurant सुविधा का layout design करना देखे layout का मतलब होता है कि जो services provide की जाएंगी वो उसकी रूप उसका धाचा क्या होगा table benches कहां लगेंगी bill counter कहां पे होगा drinking facilities कहां पे होगी तो ये जो layout होता है water drinking किसे मेरा मतलब है जो layout होता है धाचा बनाना ये operation का part है क्योंकि वो बदल सकते हैं समय समय पे आप देखेंगे restaurants चे होते हैं बदलते रहते हैं marketing arrangements वो अपना change करते रहते हैं तो ये part operation में आता है दूस्ता हाँ उपकरण ब्यास्थित रखना maintaining equipment बहुत सारे उपकरण लगते हैं अवन लगता है जैसे तो वो भी उसको change कर सकते हैं तो ये भी operation का part है फिर है विज्यापन और प्रचार करना advertising and promotion देखें इसके लिए अलग से एक marketing department होता है जो ये देखता है कहां पे posters लगाने हैं कब TV channel पे add देना है कब हमें इसका newspaper में advertisement करना है कब offer लेकर करके आना है ये काम operation के अंतरगत सामिल नहीं होता है तो ध्यान रखिएगा ये marketing department का काम है operation का काम नहीं है तो प्रस्ट ने पूछा यही गया है तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा विज्यापन और प्रचार जो है ये operation का कारी नहीं है hamburger और fries बनाना ये तो उनका main काम है क्योंकि ये उनका product है तो ये तो वो operation में करेंगी करेंगी तो सही answer होगा C चलिए next question देखते है 16 number प्रदर्शन की निगरानी करने इसकी लक्षियों से तुल्ला करने और किसी महत्पूर्ण विचलन को सही करने की प्रक्रिया को जाना जाता है क्या कहते हैं उसको अगर इसको बहुत simple शब्दों में कहें कि मानक तै किया जाते हैं सभी organizations में तो जो लोग कारे करते हैं तो उन पे नजा रखना अगर उनका प्रदर्शन उनका performance उस मानक से उस standard से कम है deviate हो रहा विचलित हो रहा है तो उसको कैसे ठीक किया जाए यह जो कारे है वो क्या कहलाता है option देख लेते हैं नियोजन देखिए planning का मतलब होता है किसी कारे को करने की रूप रेखा बनाना उसका ढाचा कैसे हम करेंगो उसको कारे करने का कारे करने की रूप रेखा रूप रेखा ध्यान रखिएगा जैसे मानली जी आपको एक्जाम देना है तो आप planning करते हैं कि हमें कौन कौन सा subject कितने घंटे पढ़ना होगा कितने questions लगाने होगे तो आप क्या करें प्लानिंग करें नियोजन करें फिर गया आयोजन organize करना किसी कारे को organize करना जैसे आपका exam organize किया जाएगा ब्यापम का है तो ब्यापम करेगा अगर माली जी ससी कंड़क्ट करवा रहा है आयोजन कर रहा है तो ससी करेगा basically आयोजन operation है exam का तो ये भी different है फिर पूछा गया नियंत्रन control करना control के अंतरगत अगर आप देखेंगे अगर माली जी किसी कारी के लिए पैसा allocate किया गया और ये देखा जाता है कि quality work नहीं हो रहा और पैसा खर्च हो रहा है तो उस वक्त जो authority होती है उसका ये कारी बन जाता है कि वह इन बेफजूल की खर्ची को क्या करें नियंत्रित करें control करें खर्चे को control करें गुणवत्ता को control करें और इसके लिए उनको क्या करना पड़ेगा निगरानी करनी पड़ेगी जो लच्छ डिसाइड किये गए हैं उनसे तुलना करनी पड़ेगी और यादि उन लच्छों से वो deviate हो रहे हैं कम कर रहे हैं अपना काम गुणवत्ता में कमी हो सकती है टाइम पे नहीं कर रहे हैं हो सकता ज्यादा खर्च हो रहा है तो उसको ठीक करना है यह सारा का सारा कारे जो होता है यह controlling का part है नियंत्रण का part है last है नेत्रत्र देखिए leading जो होता है वह आप जैसे कि किसी भी team का team leader होता है वो दिसार निर्देशित करता है guide करता है कि हमें उस कारे को करना कैसे है तो जो प्रस्ण पूछा गया उसमें सही option जो होगा हमारा होगा नियंत्रण नियंत्रण ही निग्रानी और इसके लक्षों से तुलना करने पर deviation को correct करने का कारे करता है तो ध्यान रखिएगा चलिए next प्रस्ण देखते हैं हाला कि व्यापार company पारंपरिक रूप से खालिस्थान के आसपास संगठित की जाती है की गई है एथलेटिक समोहों ने लंबे समय से खालिस्थान के महत्तों को पहचाना है दखिए इसको अंग्रेजी में तोड़ा ज्यादा आसान है वाइल बिजनेस फर्म्स हार टर्डिस्ट ने बीन ऑगनाइज़ अराउंड इंडिविजूल्स जो बिजनेस फर्म्स होती है वो इंडिविजूल्स से बनी होती है या कोई भी टीम भी यह न एथलेटिक ग्रूप्स भी जो होंगे वो एक-एक खिलाडियों से बनी होते हैं तो इंडिविजूल्स या ब्यक्ति परक होते हैं चाहे वो business organizations हो या team आप देखते हैं कि team में भी अलग-अलग छेत्रों से, अलग-अलग जगों से खिलाडी आते हैं लेकिन जब वो मिल जाते हैं तो सामोही रूप से कारे करने लग जाते हैं तो यहाँ जो आना चाहिए, वो आना चाहिए ब्यक्ति परक यह मिल गया, ब्यक्ति परक पहले तो ढूंड लीजिए individuals और फिर वो क्या करते हैं, लंबए समय से किस चीज के महत होगा, सामोही कार है वो मिल के क्या करेंगे, team work करेंगे, बहुत सिंपल है individuals मिल करके team बनाते हैं, organization बनाते हैं कोई भी संगठन जो होता है, लोगों का समोह होता है लेकिन जब वो कार करता है, वो ब्यक्तिकत लोग आके जुडते हैं समोह का निर्माण करते हैं, और उस समोह की जिम्मेदारी पूरे संगठन के उद्देश्यों को प्राप्त करना होता है ठीक उसी तरह से टीम में भी होता, टीम भी अपने आप में एक organization होती है कोई भी playing team हो, तो सही answer इसका होगा, individuals और team work अब बाकी के options को देखें, कारिसम हो, कारिसम हों से कोई भी संगठन नहीं बनता ब्यक्तियों से संगठन बनता है, फिर उनको कारें दिये जाते है ब्यापार्ज या कोई भी प्रवंधन से नहीं बनता है, लोगों का प्रवंधन होता है, लोग प्रवंधन करते है प्रवंधन एक प्रक्रिया है some again some more से company नहीं बनती है एक एक लोगों से बनाई जाती है team भी एक एक बैक्ति से बनती है some of से नहीं बनती तो यह तीनों option जो है वो ठीक नहीं है चलिए next option हम लोग देखते है sorry next question दोसरों को नियंतर्इत करने की इच्छा motive है या उद्देश से है देखिए प्राथमिक मोटीव, वह मोटीव होते हैं जैसे कि अब सभी अलग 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 उग्जाम के त्यारी तो अब इस थाइम पर सब का जो प्राथमिक मोटीव है वो हो गया कि पटवारी क्लियर करना है आप सभी जानते हैं, तो सबसे ज़्यादा जवरी हो, प्रात्मिक कहलाता है, जो secondary हो, यानि कि उसके बाद जो important है, वो secondary motive कहलाएगा, या उद्देश से कहलाएगा, उपलब्धी से मतलब है, जो हमने अचीव कर लिया, गर्मान लिजी आपने कोई exam पास कर लिया, किसी company ने क target अचीव कर लिया, वो उसकी उपलब्धी होती है, पावर, लेकिन दूसरों को नियंत्रित करने के इच्छा क्या कहलाती है, पावर, अगर आप चाहते हैं कि दूसरों कंट्रोल करें, तो आप यह चाहेंगे कि आपके हाथ में क्या हो, पावर हो, तो सही answer हो जाएगा, पा रणनीतिक प्रवंधन में हम लोग शुरुवात करते हैं, गोल्स के नेधारण से, हमारा गोल क्या है, और इसको खतम कहां करते हैं, रेजल्ट के इवैलवेशन से, परिडामों के मुल्यांकन से, हमारा रेजल्ट क्या आ रहा है, वहाँ पे जाके स्टर्टिक प्लानिंग खतम होती है, तो आंसर आप देखेंगे, तो यह मिल गया, आमलों के प्रडामों का मुल्यांकन, इसके पांच चरण मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताये थे, कि स्टर्टिक प्लानिंग के पांच चरण होते, फाइव स्टेप्स होती हैं, तो आप अगर पुराने वी मार्केटिंग कार का मुख्य सरोकार है, सामगरी आप उर्तियों उपकरण का उपारजन करना, देखिए, प्रोक्योरिंग मेटेरियल सप्लाइज, इसके लिए प्रोक्योर्मेंट डिपार्टमेंट होता, या उपारजन डिपार्टमेंट जिसकों लोग बोलते हैं, पर्च इसनिकली काम ही ही होता है कि customer's के needs को समझना और उनको demand में convert करना उनको demand उतपन करना माल का उतपादनश करना या सेवाय प्रदान करना यह यह काम जो है operation department का है यह ध्यान रखेगा यह operation department का और माल उतपादनश करना सकरात्मक्षवी का निर्माण और उसे बनाये रखना वैसे ये भी काम मार्केटिंग डिपार्टमेंट का ही है इसको बोलते हैं ब्रैंड इमेजिंग लेकिन जो मुख्यकार है वो है पहले डिमांड को उत्पन करना उसके बाद प्रोड़क्ट सेल के बाद ब्रैंड इमेज और उसकी बनाये रखने की बात आती है तो मुख्यकारे जो है उसका मांग उत्पन करना ध्यान रखिएगा brand imaging या branding का जो काम है वो भी marketing department ही करता है लेकिन ये product sale हो जाने के बात होता है next question है मारा खालिस्तान इस बात का अध्यान है कि भोगता किसी बाजार में उत्पाद या सेवा का chain और खैदारी कैसे करते है यानि कौन से ऐसी study है जो हमें ये बताती है कि जो consumer होगा जो भोगता होगा वो किस प्रकार से कोई खरिदारी करता है इसके लिए बहुत simple से एक branch है marketing में कही जाती है consumer behavior consumer behavior भोगता ब्यवहात उसमें भोगता के ब्यवहार को study किया जाता है कि किस तरह से वो भोगता जो है अपनी मन चाहे product को पसंद करता है उसके बहुत सारे factors होते है कि उसकी रुची किसमें है जैसे आप देखो इसमें लिखाओ भोगता आपकी प्रमत्ती क्या है उसका inclination क्या है जैसे अगर मान लीजे कि कोई ब्यक्ति कपड़ा खरीदने जा रहा है तो उसका कौन सा कलर उसको पसंद आता है किस religion को बिलॉंग करता है कई बार ऐसा होता है कि हम लोग से धार्मे के स्थल पे जाते हैं तो हम लोग religious कपड़े खरीद लेते हैं आपने देखा होगा कि मंदिरों के सामने एसिस्टर के कपड़े मिलते हैं इसमें राम नाम लिखा होगा ओब नमा शिवाय लिखा होगा तो यह inclination है जो धार्मिक प्रवत्ति का ब्यक्ति होगा वो उसको खरीदेगा तो यह भी किसका पार्ट है consumer behavior के अंतरगत ही study किया जाता है वो भोगता के प्रवत्ति को उसकी आवसकता ही क्या है उसको भी समझा जाता है consumer behavior के अंतरगत जैसे अगर किसी ब्यक्ति को मान लिजे प्यास लगी है तो पानी पीना चाहेगा अब उसको package drinking water बेचना है अगर उसकी जेब allow कर रही है मतलब उसका पैसे ठीक ठाक है तो आप उसको महंगा drinking water बेच सकते हैं और यदि मान लीजे कि वो बहुत कम सस्ता खर्च करना चाहता है कम पैसा खर्च करना चाहता है तो वो केवल उन्हीं पानी की bottle को खरीदेगा जो सस्ता होगा तो खर्च करने की प्रति तो उसकी needs क्या है और उसके पेइंग कैपिस्टी क्या है ध्यान अखियेगा needs वो होती है जो हमारी जवरत होती है और यहीं से create किया जाता needs को demand में demand वो होती है जो हम अपनी paying capacity के आधार पर मांगते हैं बाजार से जैसे मान लीजे कि आपको की भी हो सकती है तो अगर आप पांस लाग के demand करते हैं घर वालों से तो आपके demand है ना की need need तो fulfill हो जाएगी आपकी असी अजार की बाइक में भी भोगता बेवहार एक broader term है जिसके अंतरगत ये सब चीजे पढ़ी जाती है वो भोगता की अनभूती यानि उसका perception क्या है वो क्या समझता है उनको लेकर के बोलते हैं दिमाग में इसमें पोजिशनिंग क्या होती है जैसे आप देखते हैं advertisement मे क्या किया जाता है वो भोगता के दिमाग में इमेज बठा दी जाती है आप advertisement में देखते हैं कि thumbs up तुफानी है तो क्या तुफान थोड़ी आता है लेकिन जो यंगस्टरस होते हैं वो क्या पीते हैं thumbs up चादातर करके क्यों क्योंकि उनको लगता है कि ये बहुत hard है उसको पीने से हम हम से अपनी ego जो अपना हमारा जो internal satisfaction होता है emotional satisfaction वो हमको मिलता है वो क्या है perception क्या सोच है मारी तो यह सभी के सभी जो तीन topics हैं they are part of consumer behavior consumer behavior के अंत्रगत customer की प्रिवित्ती उसकी आवसक्ताओं उसके अनभूती उसकी paying capacity इन सब को study किया जाता है और फिर उसके according प्र दिर्मार किया जाता है चलिए next question हम लोग देखते हैं प्रश्ण पूचा गया आसानी से परिवत्तन लाने के लिए बेक्तियों पर ध्यान या अवधान केंद्रित करने के बजाए संपूर संगठन में परिवत्तन लाने की एक तक्नीक का नाम बताईए देखिए यहां क्या ब्रिंग चेंजेज इन दे एंटायर ओगनाईजेशन पूरे ओगनाईजेशन में जब चेंजेज लाने हो तो उसको कहा जाता है ओगनाईजेशनल डेवलप्मेंट अना ओगनाईजेशन का विकास जो की option number है सी और ओगनाईजेशनल डेवलप्मेंट के अंतरगत कल्चर भी कुछेंज किया जा सकता कॉंफिक्ट रिमूव किये जाते हैं और ओगनाईजेशनल डेवलप्मेंट एक ऐसा टर्म है जिसके अंतरगत सभी उपर के दिये जो options दिये गए a b and d वो इसके अंतरगत include हैं तो जब आप इस तरह के प्रस्णों को देखें तो ध्यान रखें उनके options को थोड़ा analyze करें कई बार देखा गया है कि वो उनहीं के जो components होते हैं उनको options से बना के दे देते हैं जो most suitable हो उसे हमें choose करना होता है आज के session में इतना ही अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं ध